हेलो गाइस, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कोशिका विज्ञान के बारे में, यानी कि सेल बायोलॉजी। देखिए, आप इस टॉपिक पे ना फाइव स्टार लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली हर एग्जाम में हर बार क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो हम लोग इससे रिलेटेड 50 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, तो आप ध्यान से देखना। पहले हम लोग कुछ बेसिक्स देखेंगे इसका, फिर हमारे जो है 50 क्वेश्चन के माध्यम से इसको पूरा कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये वाली जो वीडियो है ये आपका जूलॉजी पार्ट और जो बॉटनी वाला पार्ट है दोनों चीज़ को कवर करती है, और इतनी सारी वीडियोस हम लोग लगभग बना चुके हैं। तो देखिए, अगर आपने ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, वहां से जाके आप देख सकते हैं। तो नहीं तो यहाँ पर आपको आई का आइकन दिखेगा, वहां पे भी आप क्लिक करके इन वीडियोस को देख सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको ये सारी वीडियोस बेनिफिट देंगी। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारे आज का जो टॉपिक है कोशिका विज्ञान के बारे में, यानी कि जो सेल बायोलॉजी है उसके बारे में। ओके, कोशिका विज्ञान होता क्या है इसको जानने से पहले थोड़ा सा आप ये जान लीजिए कि आखिर कोशिका ही क्या होती है। जनरली आप लोग को मालूम है कि जो कोशिका होती है वो बायोलॉजी की सबसे छोटी यूनिट होती है, और कोशिका ग्रुप मिलके जो है हमारे टिश्यू बनाते हैं। टिश्यू मिलके क्या आपको मालूम है कि हमारे ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन मिलके हमारा ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं, और यही ऑर्गन सिस्टम मिलके क्या बनाते हैं, हमारा एक बॉडी बनाते हैं, हमारा एक शरीर बनाते हैं। यही प्लांट में भी यही चीज़ काम करती है। ओके, जनरली आपको ये मालूम चल गया। तो देखिए, ये जो कोशिका है, ये कोशिका का या जो सेल है, ये सेल का अध्ययन ही क्या कहलाता है, आपका कोशिका विज्ञान कहलाता है। देखिए, इसको इंग्लिश में साइटोलॉजी भी कहते हैं, या इसको जो है सेल बायोलॉजी भी कहते हैं, या सेल science भी कहते हैं। ठीक है, तो आपको किसी में भी कंफ्यूज नहीं होना है। और इसके जो जनक थे साइटोलॉजी की, कोशिका विज्ञान के जो जनक थे वो रॉबर्ट हुक थे, आपको ध्यान रखना है। इसके जो जनक थे वो रॉबर्ट हुक थे। ओके, देखिए, कोशिका विज्ञान जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंदर कोशिका की व उनकी रचना व कार्यकी का अध्ययन किया जाता है। कार्यकी मतलब उस कोशिका के अंदर क्या क्या क्रिया होती है, क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं। जैसे कि आपको मालूम है उसी के अंदर हमारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, राइबोसोम, लाइसोसोम, बहुत सारी डिफरेंट टाइप की चीज़ें पाई जाती हैं। वो अभी हम लोग आगे देखेंगे, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं अच्छे से आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। ओके, तो चलिए देखिए, यहाँ पर आपको ये दो सेल दिख रही होगी, एनिमल सेल और प्लांट सेल। देखिए, तो यहाँ पर आपको ये थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर करना पड़ेगा कि जो प्लांट सेल है वो हमारी एनिमल सेल से किस तरीके से डिफरेंट है या किस तरीके से अलग है। देखिए, तीन चीज जो है वो प्लांट सेल को हमारे एनिमल सेल से अलग करती है, क्योंकि हम लोग भी तो एनिमल है, तो ये हमारी जो सेल है वो प्लांट सेल से अलग होती है। देखिए, यहाँ पर आपको अलग क्या करती है, प्लांट में पाई जाती है सेल वॉल, जबकि अगर हम लोग बात करें एनिमल में पाई जाती है तो वहां पर पाई जाती है आपकी सेल मेम्ब्रेन, यानी कि जो कोशिका झिल्ली है वो पाई जाती है, जबकि प्लांट में कोशिका भित्ति पाई जाती है। ये मेनली फर्स्ट डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस ये होता है कि जो पेड़ पौधे हैं उसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। क्लोरोप्लास्ट मतलब हरित लवक वगैरह होता है, ओके, या पर्णहरित इसको भी हिंदी में बोलते हैं, और जो कि हमारे एनिमल सेल्स में नहीं पाया जाता। तीसरा चीज कि वोकल्स, जो वोकल्स जो हैं आपके प्लांट सेल में पाए जाते हैं, जो कि आपको एनिमल सेल में नहीं देखने को मिलते हैं। तो देखिए, ये तीन ही चीज जो है एनिमल सेल को हमारे एनिमल प्लांट सेल को एनिमल सेल से अलग करती है। बाकी ये सारी चीज़ आपको दिख रही है जिसमें mitochondria, lysosome, endoplasmic reticulum, cell membrane और गोल्जी अपरेंटेज और जो पेराक्सी पेराक्सियोजम है और न्यूक्लियस है और साइटोस्केलेटन है। तो देखिए ये लगभग ये सारी चीज़ इसमें समान रहती है और इनका फंक्शन भी एक जैसा रहता है। तो यहाँ पर ये टॉपिक में आपका दोनों कवर हो जाएगा, बस ये दो चीज़ से जो है क्वेश्चन आपको अलग से देखने को मिलेंगे, वो भी आपके क्वेश्चन के माध्यम से कवर हो जाएंगे। तो ठीक है, तो आपको ये जनरली इन्फॉर्मेशन मालूम चल गई, इतने में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, तो कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा एक और डायग्राम है, इसको भी आप देख लीजिए। तो बीच में ये आपका होता है यूक्रोमेटिन रहता है, ये आपके केंद्रीय छिद्र होते हैं, ये परिकेंद्रिकीय जो है अवकाश होता है, यहाँ पर आपका जो है राइबोसोम होता है और ये हेटेरोक्रोमेटिन रहता है, ये आपका परिकेंद्रक रहता है। देखिए ये सब आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर समझाने वाली कोई चीज़ है नहीं। अब यहाँ पर मैं आपको फ्लो चार्ट दिखाता हूँ, इसके माध्यम से आप एक अच्छा इमेजिनेशन या एक अच्छा ओवरव्यू कोशिका के बारे में ले सकते हैं कि कौन सा पार्ट किस भाग के अंदर आता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले कोशिका के बारे में देखते हैं। तो इसको हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला कोशिका भित्ति होता है, दूसरा जीव द्रव्य जिसको प्रोटोप्लाज्म कहते हैं हम लोग, तीसरा वोकल्स यानी कि जो रिक्तिकाएं, उन ये तीन पार्ट्स में हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। देखिए कोशिका भित्ति या सेल सेल वॉल या सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा झिल्ली, ठीक है, ये चीज़ आपको मालूम है, जो ऊपर से कवर्ड वाला एरिया रहता है वही हमारा कोशिका भित्ति कहलाता है और वही हमारा कोशिका मेम्ब्रेन कहलाता है, जो कि कोशिका को ऊपर से ढका हुआ रहता है, ठीक है। और कोशिका भित्ति आपको मालूम है कि प्लांट सेल में पाई जाती है और कोशिका झिल्ली जो है वो एनिमल सेल में पाई जाती है। अब यहाँ पर सबसे पहले रिक्तिकाओं को देख लेते हैं वोकल्स का। तो इसमें जो होते हैं दो पाए जाते हैं, टोनोप्लास्ट पाए जाते हैं और वोकलर सेप पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर अब हम लोग बात करें प्रोटोप्लाज्म के बारे में, तो इसको हम लोग टू पार्ट में क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला तो हो गया जो आपका कोशिका द्रव्य होता है साइटोप्लाज्म, और दूसरा होता है आपका न्यूक्लियस जो कि एकदम सेंट्रल में रहता है। और आपको मालूम है कि केंद्र का काम क्या रहता है, पूरा बैलेंस को बैलेंस बनाए रखना कोशिका का वो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो केंद्रक है, ये केंद्रक को हम लोग केंद्रक कला या केंद्रक द्रव्य, ये दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें जो केंद्रक द्रव्य है जो आपका न्यूक्लियोप्लाज्म है, न्यूक्लियोप्लाज्म में दो चीज पाई जाती है आपकी, वो होती है क्रोमेटिन जाल जिसको न्यूक्लियर रेटिकुलम कहते हैं, दूसरा होता है आपका न्यूक्लियस, ठीक है। और यहाँ पर जो न्यूक्लियर आपका जो क्रोमेटिन जाल है, इसमें आपके गुणसूत्र पाए जाते हैं, क्रोमोसोम पाए जाते हैं। याद रखना है क्रोमोसोम आपके किसमें पाए जाते हैं, क्रोमेटिन जाल में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये देखा कि हमारी कोशिका होती है, कोशिका में कोशिका भित्ति होती है, जीव द्रव्य होती है, रिक्तिकाएं होती है, उसमें केंद्रक होता है, केंद्रक के अंदर भी केंद्रक कला होती है यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है और न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, और न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर भी जो हमारा होता है न्यूक्लियस होता है, और यहाँ पर क्रोमेटिन न्यूक्लियर जाल होता है जिसके अंदर हमारे गुणसूत्र या क्रोमोसोम होते हैं, और इसी के अंदर आपको मालूम है कि क्या होते हैं, हमारे डीएनए होते हैं, और यहाँ पर हमारी जीन्स होते हैं। ओके, मैंने लास्ट वीडियो में आपको जीन्स के बारे में अच्छे से समझाया था। यहाँ पर अब हम लोग बात करते हैं जो हमारा साइटोप्लाज्म है, इसको हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला तो वो हो गया मेटाबॉलिकली एक्टिव जो सेल ऑर्गेनेल है, ऑर्गेनेल्स हैं, और जो मेटाबॉलिकली इनएक्टिव सेल इंक्लूजन है, ओके, उन पदार्थों को हम लोग देखेंगे। चलिए इसको और आगे क्लासीफाई करते हैं हम लोग। यहाँ पर हम लोग जो ये जो उपापचय है इसको भी आगे पढ़ सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले इधर साइड वालों को देखते हैं हम लोग। तो इसमें आपका तारका है जो कि प्राय आपको जंतु कोशिका में देखने को मिलेगा। यहाँ पर अंतःपादपीय जालिका देखने को मिलेगी, ये गोल्जी का है, और आपको डाइक्टोसोम देखने को मिलेगा, लाइसोसोम और माइक्रोबॉडीज जिसके अंदर आपको ग्लाइऑक्सिन, परोक्सिन और स्फेरोसोम देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपसे ये पूछे जाते हैं ऑप्शन में कि ये किसके अंदर आते हैं, तो आपके माइक्रोबॉडीज के अंदर आते हैं। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया लवक, इसमें हरित लवक आ जाएंगे, अवर्णी लवक और वर्णी लवक, ठीक है, ये तीनों लवक आ जाएंगे। और लवक जो सिर्फ आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे, ये सिर्फ आपको प्लांट सेल में देखने को मिलेंगे। राइबोसोम जो कि आपको दोनों में देखने को मिलेगा। यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं तो, तो इसमें इसको तीन पार्ट्स में हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं, संचित खाद्य पदार्थ और स्रावी पदार्थ और जो उत्सर्जी पदार्थ आपके होते हैं। तो ये जो संचित खाद्य पदार्थ में आपके पाए जाते हैं कार्बोहाइड्रेट, वसा, तेल व प्रोटीन एमाइड्स होते हैं। और जो स्रावी पदार्थ होते हैं इसमें आपके रंग देने वाले जो पदार्थ होते हैं जिससे आपको उसका रंग मिलता है या कोशिका को रंग मिलता है, और जो बिकर मकर मकर जो मरकंद मकरंद है वो उत्सर्जी पदार्थ में आपके आ जाएंगे एल्कोलाइड, एल्केलाइड, सुगंधित तेल, ग्लाइकोसाइड, गोंद और लेक्टस, खनिज क्रिस्टल जो कार्बनिक अम्ल, रेजिन और टेन, टेनिस, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आ जाएंगी। ये एक ओवरव्यू था, फ्लो चार्ट था, इसके माध्यम से आपको काफ़ी हद तक अच्छे से समझ में आया होगा कि हमारी जो सेल है ये सेल के अंदर क्या क्या चीज़ पाई जाती है और किसके अंदर क्या क्या होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ और कि मैं एक चीज़ शुरू में नहीं आपको बता पाया, ये बता पाया कि हमारे सेल में बहुत टाइप की सेल पाई जाती हैं। जैसे कि आपने सुना होगा कि नर्व सेल होती है हमारी, जिसको तंत्रिका तंत्र कहते हैं, फैट सेल होती है हमारी, और जो हमारी सेक्स सेल होती हैं जिसमें आपके ओवम और स्पर्म आते हैं, ओवम और स्पर्म आपको मालूम ही है, और जो आपकी बोन सेल होती हैं और जो मसल की सेल होती है, ये इतनी टाइप की आपकी सेल जो है हमारे शरीर में पाई जाती हैं, प्लांट में भी होती हैं काफ़ी हद तक ये, ओके। तो फाइनली हमारे अब जो क्वेश्चन है, क्वेश्चंस को हम लोग एक एक करके लेते हैं, क्वेश्चन के माध्यम से इसको हम लोग पूरा कवर करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा कि किसको कोशिका की शक्ति गृह यानी कि पावर हाउस कहा जाता है या ऊर्जा का केंद्र कहा जाता है। तो याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। कोशिका में डीएनए सामान्यतः न्यूक्लियस में पाए जाते हैं, तो न्यूक्लियस के जो है बाहर ये कहाँ मिलते हैं, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में मिलते हैं। सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है, तो पौधों के सेलों में पाई जाती है। याद रखना है सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है, तो पौधों के, ना कि एनिमल के। याद रखना है, भूलना बिल्कुल नहीं है। यूकैरियोटिक सेल में प्लाज्मा झिल्ली किससे बनी होती है, तो वो फास्फोलिपिड प्रोटीन से बनी होती है। राइजोबियम किस प्रकार, आ, किसका एक प्रकार है, तो वो सहजीवी जीवाणु बैक्टीरिया का एक प्रकार है। राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है, तो राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है, प्रोटीन का संश्लेषण करना, ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस उसका मेन काम है। एक प्रोटीन या एक कोशिका साइटोप्लाज्म जिस झिल्ली से जुड़ी रहती है वह क्या होती है, वो प्लाज्मा झिल्ली या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहलाती है। ओके, अगला क्वेश्चन हम लोग देते हैं, दो कोशिकाओं के मध्य पदार्थ का आवागमन किसके माध्यम से होता है, तो देखिए वो जीव द्रव्य तंतु हैं उनके माध्यम से होता है। प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है, तो लाइपोप्रोटीन की बनी होती है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने करी थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना है कोलिकर ने करी थी।
एटीपी का निर्माण किसने, कहाँ होता है? तो देखिए एटीपी का निर्माण जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। एटीपी एटमॉस्फेयर भी को कह सकते हो आप लोग, ठीक है। बात करें जो प्रयोगशाला में राइबोसोम का जो संश्लेषण है सर्वप्रथम किसने किया था? तो नोमुरे, तो नोमुरा, नोमुरा या नोमुरे जो है उन्होंने करा था। क्लोरोफिल के शीर्ष निर्माण में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण है? तो मैग्नीशियम, ठीक है, प्लस प्लस आयन। केंद्रिका यानी कि जो न्यूक्लियस है आपका, उसका निर्माण कैसे होता है? तो गुणसूत्र या क्रोमोसोम द्वारा जो है उसका निर्माण होता है। याद रखना है आप लोग को। केंद्रक की खोज किसने करी थी? तो रॉबर्ट ब्राउन ने करी थी 1831 में। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। कोशिका विज्ञान के समय क्रोमेटिन धागे किसमें परिवर्तित होते हैं, हो जाते हैं? तो वो गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम में हो जाते हैं। डीएनए, डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, याद रखना है कि श्रृंखला कैसे बंधी होती है? तो देखिए हाइड्रोजन बॉन्ड से ये बंधी होती हैं। डीएनए किसका बहुलक है? तो न्यूक्लियोटाइड्स का जो है ये बहुलक है। ओके, तो यहाँ पर आपको ये डीएनए की पूरी संरचना दिख रही है। पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कि प्रोटीन का निर्माण के लिए आदेश कौन देता है? तो डीएनए जो है वो प्रोटीन के निर्माण के लिए आदेश देता है। डीएनए से जो है प्रोटीन का निर्माण होता है। ओके, तो डीएनए का फुल फॉर्म यहाँ पे यहाँ पूछा जाता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। एक और होता है आरएनए, वो होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। ओके, डीएनए और आरएनए में आप ये की अंतर समझ लीजिए। यहाँ पर आपको डीएनए का पूरा स्ट्रक्चर दिख रहा है। तो डीएनए में जो रहते हैं डुई हेलिक्स रहते हैं, जो दो ही आपको लाइन दिख रही है ये होते हैं डुई हेलिक्स, और जो आरएनए रहते हैं उसमें सिर्फ सिंगल हेलिक्स रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि ये इसमें जो ए, आपको जो एक है इन दोनों के बीच का जो दूरी रहती है इसको 3.4 एंगस्ट्रॉन बोला जाता है, ए मतलब एंगस्ट्रॉन। और टोटल जो डीएनए का मतलब चौड़ाई रहती है इसकी मोटाई वो रहती है 20 एंगस्ट्रॉन। ओके, और अगर हम लोग एक जोड़े की बात करें तो वो रहता है 34 एंगस्ट्रॉन। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें माइनर एक्सिस में तो ये जो आपका रहता है यहाँ से यहाँ तक, अगर बीच में हम लोग एक परपेंडिकुलर करते हैं तो एक परपेंडिकुलर से ये डीएनए की यहाँ तक की जो दूरी रहेगी वो 10 एंगस्ट्रॉन रहेगी। ओके, यहाँ पर आपको ये जो दिख रहे हैं ये आपके शुगर फॉस्फेट बैकबोन कहलाते हैं। ओके, जो डीएनए के हैं। तो ये आपको समझ में आ गया। ये डीएनए में जो एटी ये दिख रहा है, एनिन, ग्वानिन, थाइमिन, ये सब जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। यहीं पर जो है हमारे पूरे जो है लेखा जोखा रहता है, हमारे जो स्किन का कलर है ये कैसे आया, कैसे ट्रांसफर हुआ, ये सब चीज़ जो है यहाँ पर आपको जानकारी मिलती है। एक तरीके से जीन, जीन्स जो होते हैं ये यहाँ पर पाए जाते हैं। यही हमारे जो डीएनए मेन फोकस जो रहता है डीएनए में रहता है। आपको देखते हैं कि कोई भी दवाई अगर बनाई जाती है तो डीएनए को ध्यान पर रख के बनाई जाती है और डीएनए को क्या संकेत दिया जाता है उसी के माध्यम से वो बीमारी को ठीक करा जाता है। ओके, तो चलिए ये आपको मालूम चल गया। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि सबसे छोटी पादप कोशिका है तो वो है माइकोप्लाज्म। पौधों की संरचना तथा कार्य की इकाई कौन सी होती है? तो वह कोशिका। पौधों के विकास व वृद्धि के लिए कितने अनिवार्य तत्व हैं? तो सत्रह है। जेम जेली को कवक व जीवाणु से बचने के लिए किस सिद्धांत का प्रयोग किया, किया जाता है? तो जीव द्रव्य संकुचन यानी कि जो प्लाज्मो, प्लाज्मोलेसिस है उसका प्रयोग किया जाता है। जेली फर्न जिसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो वह होते हैं एजोला। किस फ़सल में एजोला एना एनाबीना जैव उर्वरक का प्रयोग किया जाता है? तो चावल में। किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका या पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति के। ओके, अगला देखते हैं हम लोग कि कोशिका की आ, किसकी उपस्थिति में सॉरी किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका व पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है। तो देखिए कोशिका भित्ति के कारण, ठीक है, जो कि पादप कोशिका में पाई जाती है, जबकि कोशिका भित्ति जो है एनिमल सेल में नहीं पाई जाती है। किस कोशिकांग को कोशिका का जो है आत्मघाती की तेली या जो एटम बम कहा जाता है? तो लाइसोसोम को जो है आत्मघाती तेली या एटम बम कहा जाता है। ओके, कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है? तो वो है गोल्जी काय। गोल्जी काय जो है कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग है। ओके, याद रखना है। ट्रैफ़िक पुलिस की संज्ञा किस कोशिकांग को जो है प्रदान की जाती है? तो गोल्जी काय को प्रदान की जाती है, याद रखना है आप लोग को। अगला क्वेश्चन है आपके सामने है कि फर्न की जो स्त्रीदानी में कितनी ग्रीवा नल कोशिकाएँ पाई जाती हैं? तो एक पाई जाती हैं। सेलुलोज भित्ति किसमें पाई जाती है? तो पौधों में पाई जाती है। शीत संवेदी पादप झिल्ली में जो लिपिड में क्या होता है? तो उच्च अनुपात में जो असंतृप्त वसा अम्ल वो होता है। आदेश के अनुरूप प्रोटीन का निर्माण कौन करता है? तो आरएनए, जो कि राइबोन्यूक्लिक एसिड जिसका नाम है। Central room of the cell यानी कि कोशिका जो नियंत्रण कक्ष है वो किसको कहा जाता है? वो केंद्रक को यानी कि न्यूक्लियस है उसको कहा जाता है। केंद्रिका में कितने प्रकार के आरएनए पाए जाते हैं? तो तीन प्रकार के आरएनए पाए जाते हैं। जंपिंग जीन बहुत इंपॉर्टेंट है। जंपिंग जीन किसे कहा जाता है? मैक क्वालिनटॉफ ने इसकी खोज करी थी। सॉरी कहा नहीं जाता किसने इसकी खोज करी थी। ओके, जंपिंग जीन की किसने खोज करी थी? तो मैक क्लाइंटॉफ ने करी थी, ठीक है, मैक क्लाइंटॉफ ने करी थी। ओके, बात करें जो जाइगोट में किस प्रकार की कोशिका का विभाजन किया जाता है, तो वो सूत्री विभाजन होता है। कोशिका की पाचन थैली कहलाती है, तो लाइसोसोम जो है कोशिका की पाचन थैली कहलाती है, यानी कि जो डाइजेशन पॉकेट बोले या थैली को क्या बोलते हैं, ठीक है, थैली कहलाती है। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा ये कोशिका में पाचन थैली कहलाती है, वही रिपीट हो गया कि कपास का मुख्य घटक क्या है? सेलुलोज है। डीएनए से आरएनए में संश्लेषण को क्या कहते हैं? तो वो अनुलेखन यानी कि जो ट्रांसक्रिप्शन है उसको वो कहते हैं। शरीर में घावों को भरना किस प्रकार की कोशिका का विभाजन का परिणाम होता है? तो समसूत्री विभाजन का होता है। अर्धसूत्री विभाजन की खोज किसने करी थी? फॉर्मर तथा फार्मर व मुर्रे ने करी थी। ओके, अगला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि कोशिका भित्ति के निर्माण में कौन कौन से पदार्थ शामिल होते हैं? सेलुलोज, प्रैक्टिन, जो हेमोसेलुलोज, काइटिन और क्यूटिन, ये जो है वो शामिल होते हैं। कोशिका विज्ञान में कोशिका कोशिकांग की स्पिंडल का कौन सा कोशिकांग स्पिंडल का निर्माण करता है? तो सेंट्रोसोम जो है कोशिका स्पिंडल का निर्माण करता है। पौधे कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग क्या होता है? आपका प्लास्टिड्स होता है। ओके, तो आई होप आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ फटाफट शेयर कर दीजिए, और आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पुराने हो तो कमेंट करके बताइए, नए भी कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।